तो हमारे Passing सेगमेंट में सबसे पहली जो ड्रिल होगी वो होगी स्टैंडिंग पास। जैसा आप देख रहे हैं कि प्लेयर आपस में खड़े होंगे आमने सामने, बॉल दोनों हाथों में और बॉल आपकी बॉडी के एकदम नज़दीक होगी, एल्बो हाई होगी और बैक हैंड का पुश करना है और जो हमारा आगे वाला हाथ होगा वो बॉल को डायरेक्शन देने के लिए होगा। So ball in both hands and आपको एल्बो हाई, बॉल बॉडी के क्लोज और पुश बैक हैंड से और फॉलो थ्रू। ये हमारी फर्स्ट ड्रिल होगी। और हमारी नेक्स्ट ड्रिल आती है, जैसा कि आप देख रहे हैं, सिंगल हैंड पुश। तो बॉल आपको अपनी बैक सिर्फ वेस्ट के पास रखनी है, उसके बाद आपको एक हाथ सामने रखना है और आपको बॉल को पुश करना है। ये स्पिन के लिए, इसकी प्रैक्टिस आप जितनी ज़्यादा करेंगे स्पिन की उतनी ही बॉल आपकी अच्छे से आगे जाएगी और ज़्यादा डिस्टेंस कवर करेगी। तो इसकी प्रैक्टिस करनी है और फॉलो थ्रू भी करना है। तो बॉल वेस्ट के पास और जितना हो सके उतना आपको बॉल को स्पिन करना है, स्पेशली स्पिन और आपकी डिस्टेंस गेन करने के लिए। नेक्स्ट ड्रिल हमारी आती है थर्ड ड्रिल। जैसा कि आप देख रहे हैं कि आपको आपकी जो बॉडी होगी उसको आपको ग्रेविटी के नज़दीक रखना है। तो थोड़ा से जो आपके पैर होंगे वो थोड़े अपार्ट होंगे। बॉल को आपको अपनी नी पे टच करना है और यहाँ से ही पुश करना है बॉल को। तो ये आप जितने ज़्यादा स्पीड में पुश करेंगे बॉल को बैक एंड से, उतनी ही ज़्यादा आपकी बॉल में स्पीड और पावर आएगी और उतना ही ज़्यादा डिस्टेंस गेन करेगी बॉल। तो जैसा कि आप इस वीडियो में भी देख रहे हैं, तो ये प्रैक्टिस आपको करनी है और फॉलो थ्रू। तो आप देखिए बॉडी जैसे स्टैटिक से एकदम आगे की तरफ मूव कर रही है। तो नेक्स्ट ड्रिल हमारी आती है दोस्तों कि one knee on the ground और उसके बाद जो आपका फ्रंट फुट होगा उसका जो टो होगा वो आपके टारगेट टारगेट को फेस करेगा और आपको यहाँ से बॉल को नीचे रखना है और यहीं से आपको पास करना है, आपको हाथ पीछे नहीं ले जाने। तो यहीं से आपको अपनी पावर लगानी है, अपनी स्ट्रेंथ लगानी है, बैक एंड का पुश और स्पिन करनी है, जो हम पहले ड्रिल कर चुके हैं उसमें हमने स्पिन की और पुश की प्रैक्टिस करी है। तो अब हम उसको थोड़ा और आगे ले जाते हैं और अब हम ग्राउंड से पास करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो आप जितनी और आप देखिए बॉडी आगे मूव हो रही है और फॉलो थ्रू का ध्यान रखना है। इस ड्रिल में दोस्तों हम ग्राउंड से पास कर रहे हैं, तो बॉल ग्राउंड पे रहेगी, आपको जॉग करके आना है, बॉल को उठाना है और आप जैसा कि वीडियो में देख रहे हैं आपको अपने टारगेट को फेस करना है और आपको बॉल को उसकी तरफ पुश करके और आपको फॉलो थ्रू करना है। जैसा आप देख रहे हैं वीडियो में कि मैं बॉल के ऊपर आ रहा हूँ, बॉल को पकड़ा, टारगेट को देखा, बॉल को पास किया और फॉलो थ्रू किया।